dheerajvermaacc में आपका स्वागत है। देखते हैं class8thmath exercise 4a। तो पहला सवाल कह रहा है निम्नांकित के विस्तार कीजिए। तो ये हमने सूत्र लिख लिया है क्योंकि यही सूत्र हमको इस अभ्यास में ज़्यादातर लगाना है। तो a प्लस बी का होल क्यूब होता है a cube plus b cube plus three a b और ब्रैकेट में a प्लस बी। तो देखिए यहाँ पर सूत्र में एक्स वाई जेड कुछ भी लिखा हो, लेकिन हमको अपने मुंह से कौन सा वर्ड बोलना है, a cube b cube three a b. और यहाँ पर जो अक्षर लिखा है लिखना वही है हमको। अब देखिए ये वाला पहला क्या है, ए और ये है बी। तो ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, ए क्यूब। तो ए की जगह पर यहाँ पर कितना लिखा है, ठीक, फिर बी की जगह पर कितना लिखा है, क्योंकि a cube plus b cube plus three a b, तो ये जो है ये गुणे में है, तीन ए और बी, थ्री ए की जगह कितना लिखा है बी, और बी की जगह कितना लिखा है एक, फिर ए प्लस बी, तो ए प्लस बी यानी ए प्लस बी। अब देखिए जब बी का क्यूब करेंगे यानी बी को कितनी बार लिखेंगे, बी क्यूब यानी तीन बार जब लिखेंगे तो हमारा इतना ही आ जाएगा, ठीक। बी क्यूब प्लस वन का जब क्यूब करेंगे वन गुणे वन गुणे वन कितना हो जाएगा वन, प्लस इसकी जब गुणा करेंगे तो थ्री बी की गुणा करेंगे थ्री बी और एक कम थ्री बी, फिर ब्रैकेट में बी प्लस वन। अब देखिए ये हो गया b cube plus one plus, अब थ्री बी की बी से गुणा करो, थ्री बी की बी से गुणा करो तो क्या होता है, पहले अंकों की गुणा होती है तो तीन, और यहाँ पर मान लो एक है तो तीन एक कम तीन, और बी और बी कितना हो गया, बी की घात दो, क्योंकि गुणा में घातें क्या हो जाती हैं, जुड़ जाती हैं। तो ये हो गया थ्री बी स्क्वायर प्लस, अब ये जो थ्री बी लिखा है उसकी गुणा करना है हमको एक से, पहले बी की गुणा हो बी से गुणा हो या फिर इससे, तो कितना हो जाएगा थ्री बी एक कम थ्री बी। अब ऐसे तो ये हमारा आंसर हो गया, लेकिन उत्तरमाला के हिसाब से अगर लिखें तो या तो फिर घातें बढ़ते क्रम में हो जाए या फिर घातें घटते क्रम में। तो देखिए यहाँ पर बी की घात कितनी है तीन, इसमें कितना है दो, इसमें कितना है एक, और इसमें कितना है एक भी नहीं, ठीक। तो ये हो गया हमारा आंसर। सी प्लस तीन का होल क्यूब। तो देखिए ये जो है ये ए है और ये बी, तो सबसे पहले ए क्यूब, ये हो गया a cube plus b cube, तो बी की जगह कितना लिखा है तीन, ठीक। कहना हमेशा a cube b cube three a b है और लिखना वही है जो यहाँ पर दिया है। ए क्यूब हो गया, फिर बी क्यूब हो गया, फिर three a b, three a b, फिर ए प्लस बी, ठीक। अब देखिए जब सी का क्यूब करेंगे यानी सी का क्यूब जब करेंगे तो ये सी को कितनी बार लिखेंगे तीन बार, तो ये हमारा सी क्यूब ही आ जाएगा। प्लस जब तीन का क्यूब करेंगे तो तीन का क्यूब कितना हो जाएगा तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन तिया नौ, नौ त्रिक सत्ताईस। प्लस इसकी जब गुणा हो जाएगी तीन की सी से तीन सी हो जाएगा, फिर तीन तिया नौ, यानी अंकों की पहले गुणा होगी तीन तिया नौ, फिर सी, फिर सी प्लस तीन। अब देखिए अच्छे से सी क्यूब प्लस सत्ताईस प्लस नौ सी की जब सी से गुणा करेंगे तो हो जाएगा नौ एक कम नौ, और सी की घात कितना हो जाएगा दो, नौ सी की घात दो। फिर नौ सी की गुणा करेंगे अब तीन से, जब तीन से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ त्रुक सत्ताईस सी, सत्ताईस सी। अब ऐसे तो हमारा आंसर आ गया, लेकिन अगर घातों की बात कर लें तो देखिए घात पहले तीन लिखा, फिर फिर हमने ये घात दो वाला लिखा पार्ट, फिर हमने घात एक वाला लिखा, अब इसमें घात है ही नहीं, ठीक। तो ये अभी हमारा आंसर हो गया। देखते हैं दो एक्स प्लस तीन का होल क्यूब, तो अच्छे से समझना, दो एक्स प्लस तीन का होल क्यूब, तो ये है हमारा ए और ये है बी। तो सबसे पहले होता है ए क्यूब, फिर B cube, A cube B cube, फिर three A B, A cube plus B cube, A, A cube B cube, three A B, फिर ए प्लस बी, ये हमने लिखा। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, होल क्यूब लगेगा। ऐसा क्यों है, देखिए अच्छे से समझना, क्योंकि जो ये क्यूब किसके ऊपर लिखा है, ऐसे देखने में लग रहा है सिर्फ यक्स के ऊपर है, ठीक। इसका अगर विस्तार करें तो इसका मतलब ये है कि दो यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स, यानी इस प्रकार इसका विस्तार हुआ, क्योंकि दो और यक्स की घात तीन यानी यक्स गुणे यक्स गुणे यक्स। अब देखिए यहाँ पर क्या है, अब ये जो क्यूब है यहाँ पर हमको जो लिखना था तो इस ये ए कितना है, ये वाला, तो ये है हमारा ए, तो ए क्यूब, अब यानी ये पूरे का क्यूब है, ठीक। जब दो अक्षर होते हैं, ठीक, एक मतलब अचर ए अचर, तो हमको होल क्यूब लिखा जाता है। इसका मतलब ये हो जाता है, अब देखिए यहाँ पर अब फर्क आ जाएगा, ठीक। अब जब इसको खोल कर लिखेंगे तो आप लिखेंगे ये दो एक्स, क्योंकि ए क्यूब यानी पूरा ए, ए है उसका क्यूब करेंगे जब, तो दो एक्स गुणे दो एक्स गुणे दो एक्स, तो ये आ गया दो दूना चार दूनी आठ यक्स की घात तीन। तो अब यहाँ पर खोल के नहीं लिखेंगे, अब यहाँ पर जो क्यूब है वो सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर है, यक्स के ऊपर है, और यहाँ पर जो क्यूब है ये पूरा पूरा जो दो एक्स था उसके ऊपर था। अब देखिए यहाँ पर तीन का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस, यानी तीन को तीन बार लिख देंगे। अब यहाँ पर ये कितना हो गया, तीन दूनी छः, छः तिया अट्ठारह यक्स, फिर दो यक्स प्लस तीन। अब देखिए ये हो गया आठ यक्स क्यूब प्लस सत्ताईस प्लस, अब ये अट्ठारह एक्स की इसमें गुणा करो, अट्ठारह एक्स की पहले गुणा किया हमने दो एक्स में, तो कितना हो गया अट्ठारह दूना छत्तीस और यक्स की घात एक और एक ये कितना हो गया दो, तो ये हो गया छत्तीस यक्स स्क्वायर प्लस अट्ठारह एक्स की अब तीन से गुणा करो, ठीक, तो कितना हो गया अट्ठारह तिया चौवन और एक यक्स, यानी कितना हो गया चौवन यक्स। अब अगर घातों को सीरियल से लिख दें तो ये पहले हमने लिख दिया तीन वाली घात को, फिर हमने लिखा दो वाली घात को, फिर हमने लिखा एक वाली घात को, फिर हमने लिखा बिना घात वाली। अगर आप चाहें तो यहीं पर आंसर लिख दें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि हम ऐसा करें, ठीक। प्लस वाई का की घात तीन, तो ये जो है हमारा ए है, तो यानी ए क्यूब, ठीक, A cube plus B cube, देखिए ए है क्यूब, ये ए है, ये बी है, तो A cube B cube plus three A B, ठीक, फिर ए प्लस बी। अब देखिए यहाँ पर ये जो क्यूब लिखा है, यानी हमको कितनी बार लिखना है, तीन बार। ये जो यह ए लिखा है इसको लिखना है हमको तीन बार, अच्छे से सुनना, ठीक। यानी x square x square x square, तो ये हो जाएगा यक्स की घात छः, यक्स की घात कितना हो गया छः, प्लस वाई क्यूब, यानी वाई को तीन बार लिखना है तो हमारा वाई क्यूब ही आ जाएगा, प्लस यहाँ पर समझिए अच्छे से, ये, ये हो गया हमारा थ्री एक्स स्क्वायर वाई, फिर एक्स स्क्वायर प्लस वाई। अब देखिए यहाँ पर यक्स की घात छः प्लस वाई क्यूब, अब जब इसकी गुणा होगी अंदर, यानी ये जो थ्री एक्स स्क्वायर वाई है ये वाला, इसकी गुणा होगी सबसे पहले तो एक्स स्क्वायर यानी इससे होगी, तब कितना हो जाएगा थ्री थ्री, और यक्स की घात कितना हो जाएगा, यक्स की घात हो जाएगा चार, क्योंकि दो यहाँ पर है दो यहाँ पर है, और वाई तो ऐसा अकेला है, यानी यक्स की घात हो गया चार, वाई सिंगल है, तो ये हो गया थ्री यक्स की घात चार वाई प्लस, अब इसकी गुणा पहले इसमें हुई है, अब गुणा होगी वाई में, तो जब वाई में गुणा होगी तो कितना आ जाएगा three x square, x square तो अकेला है, और वाई यहाँ पर है, वाई यहाँ पर है, तो कितना हो गया वाई की घात दो, थ्री एक्स स्क्वायर वाई की घात दो। अब अगर घातों को सीरियल से लिखा जाए तो देखिए सबसे ज़्यादा घात है एक्स की घात छः, फिर एक्स की ही बात करेंगे, अब यहाँ पर आ गया एक्स की घात चार वाला पद, और फिर एक्स की घात, एक्स की घात, देखिए यहाँ पर एक्स की घात छः है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर दो है। अब कौन सा पद बचा, ये वाला, ठीक। अब यहाँ पर समझिए, यहाँ पर दो तरीकों से, एक तो घातें घट रही हैं एक्स की और वाई की घातें बढ़ रही हैं। यहाँ पर कितनी है एक, यहाँ पर कितनी है दो, यहाँ पर कितनी है तीन, प्लस तीन वाई की घात तीन। तो देखिए यहाँ पर समझिए ए है ए और ये है बी, तो ये हो गया A cube plus B cube. तो अब यहाँ पर हमने बताया था अचर और चर दो हैं, तो यहाँ पर होल क्यूब लिखा जाता है, ठीक, प्लस थ्री ए फिर बी, फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब देखिए ना अच्छे से, पाँच की घात तीन, तो पाँच की घात तीन जो होता है एक सौ पच्चीस होता है, पच्चम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, प्लस और यहाँ पर समझिए तीन वाई का क्यूब होगा, ये तीन वाई तीन वाई तीन वाई, ठीक। इसका मतलब जो है, जो ब्रैकेट में लिखा है कि घात तीन, तो यानी उसको हम तीन बार लिखेंगे, तो कितना हो जाएगा सत्ताईस वाई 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 कितना हो गया वाई क्यूब, तो ये हो गया हमारा सत्ताईस वाई क्यूब प्लस इसकी जब गुणा करेंगे तीन पचे पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस वाई प्लस पाँच प्लस तीन वाई। अब देखिए एक सौ पच्चीस प्लस सत्ताईस वाई क्यूब प्लस पैंतालीस, अब पैंतालीस की पाँच से गुणा करो, देखिए पैंतालीस वाई की पाँच से गुणा करो, तो अंक की पहले गुणा करेंगे तो पचम पच्चीस हासिल आया दो, पाँच चक्कू बीस और दो बाईस, दो सौ पच्चीस हो गया और वाई, तो ये हो गया हमारा दो सौ पच्चीस वाई प्लस, अब पैंतालीस वाई की गुणा करेंगे तीन वाई में, ठीक, तो पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस, तीन पचे पंद्रह, तीन चक्कू बारह और एक तेरह, एक सौ पैंतीस, और ये वाई है और एक ये वाई, यानी वाई वाई कितना हो गया वाई घात दो, तो ये हो गया हमारा एक सौ पैंतीस वाई स्क्वायर। अब अगर घातों की बात करें तो सबसे पहले हमने लिख लिया वाई क्यूब यानी घात तीन वाला, और फिर हमने लिखा घात दो वाला ये वाला, फिर हमने घात दो वाला लिख लिया यानी एक वाला। अब जो कोई इस घात नहीं है वो वाला ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक, दोनों आंसर सही है, कोई भी लिख लेंगे आप। वाई प्लस टू ए का होल क्यूब, तो ये है हमारा पार्ट ए और ये है हमारा बी। तो सबसे पहले हमको लिखा जाता है ए क्यूब। अब हमने यहाँ पर बताया कि जब दो अक्षर हो जाते हैं, ठीक, चर अचर या फिर अचर अचर या फिर मतलब चर ही चर। अब देखिए ये हो गया एक्स वाई का होल क्यूब। अब होल क्यूब इसलिए लिखा गया कि केवल ये वाई का क्यूब नहीं है, यानी एक्स वाई दोनों का क्यूब है, प्लस ए क्यूब हो गया, फिर ये है हमारा बी, यानी ए है हमारा ए और ये वाला है B, A cube B cube plus three A B, three A B, ठीक, थ्री ए बी, फिर ए प्लस बी। अब देखिए ये जो यक्स वाई की घात तीन लिखा है होल क्यूब, ठीक, तो यानी यक्स वाई गुणे यक्स वाई गुणे एक्स वाई, तो कितना हो जाएगा, यक्स की घात तीन हो जाएगा, वाई की घात तीन, यानी यक्स की घात तीन वाई की घात तीन प्लस टू ए का क्यूब, ठीक, टू ए का होल क्यूब, तो कितना हो जाएगा two A two A two A, तो कितना हो गया दो दूना चार दूनी आठ ए क्यूब, आठ ए क्यूब प्लस थ्री, और पहले अंकों की गुणा हो गया तो थ्री दो तीन दूनी छः, कितना हो गया तीन दूना छः। अब कितना है, चाहे एक्स वाई ए लिख दीजिए या ए एक्स वाई कुछ भी लिख सकते, ए एक्स वाई, ठीक, और ब्रैकेट में एक्स वाई प्लस टू ए। अब देखिए अच्छे से, x cube plus y cube plus आठ ए क्यूब। अब यहाँ पर क्या होगी, गुणा हो जाएगी। छः ए एक्स वाई जो है ये वाला, इसकी गुणा होगी सबसे पहले यक्स वाई में, यानी इसमें तो ये हो जाए अंकों की, तो अंक तो कोई कोई है नहीं, यहाँ पर ए और दूसरा भी नहीं है, यक्स यहाँ पर है, यक्स यहाँ पर है, यानी यक्स की घात दो, वाई यहाँ पर है, वाई यहाँ पर, यानी वाई की घात दो। तो ये हो गया हमारा छः A x square y square. अब छः एक्स ए एक्स वाई की गुणा करना है टू ए में, टू ए में, तो पहले अंकों की गुणा करेंगे तो छः दूना बारह हो गया। अब देखिए ए और ए कितना हो गया, ए स्क्वायर, और यक्स वाई तो हमारा दूसरा है नहीं कोई, ठीक है अच्छे से, छः दून बारह, वाई ए और ए, ए की घात दो, यक्स वाई है ही नहीं दोबारा, तो यक्स ये, तो लिख दिया हमने बारह ए स्क्वायर यक्स वाई। अब अगर घातों की बात करें तो देखिए यक्स की घात हमने यहाँ पर लिखा तीन, ठीक। अब यक्स की घात दो किसमें, इसमें छः A x square y square. अब यक्स की घात एक किसमें है, इसमें बारह ए स्क्वायर यक्स वाई। अब एक भी घात नहीं है इसमें, आठ ए क्यूब। अब ये दो प्रकार से आंसर देख सकते हैं। एक तो देखिए यक्स की घात इसमें घट रही है और ए की घात बढ़ रही है। देखिए यहाँ पर कितना है, एक भी नहीं है, यहाँ पर एक घात है, यहाँ पर दो घात है, यहाँ पर तीन घात है। कीजिए तो ये हमने सूत्र लिख लिया। अब यहाँ पर क्या सवाल है, ए बटे टू प्लस बी बटे फाइव का होल क्यूब। तो देखिए ये जो है हमारा ए है और ये है हमारा बी, तो लिखेंगे ए क्यूब, ठीक, प्लस बी क्यूब, ठीक। अब ये होल इसलिए लिखा गया है क्योंकि सिर्फ ये ए का क्यूब नहीं, ए बटे दो यानी पूरे का होल क्यूब है, plus three A B, three A B, फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब यहाँ पर क्या होगा, ए बटे दो की घात तीन, यानी ए बटे दो की घात जो तीन है, तो यानी ए बटे दो, ए बटे दो, ए बटे दो, तो ऊपर ऊपर की गुणा हो जाएगी तो हो गया ए क्यूब, नीचे नीचे की गुणा हो जाएगी तो आठ। तो यह आ गया हमारा ए क्यूब बटे आठ प्लस यहाँ पर बी की घात, तो यहाँ पर समझ गए बी बटे पाँच की घात तीन, तो बी बटे पाँच, बी बटे पाँच, बी बटे पाँच, तो ऊपर की गुणा होगी तो बी बटे पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यानी ये आ गया बी क्यूब बटे एक सौ पच्चीस।
बी क्यूब बटे एक सौ पच्चीस प्लस, अब यहाँ पर देखिए गुणा होगी तो ऊपर ऊपर की गुणा होगी तो हो गया थ्री ए बी, और नीचे की गुणा होगी तो दो पंचे दस, दो पंचे दस। अब देखिए यहाँ पर ए बटे दो प्लस बी बटे पाँच। अब जब आगे जाके ब्रैकेट खोलेंगे ए क्यूब बटे आठ प्लस बी क्यूब बटे एक सौ पच्चीस, अब इसकी गुणा करना है यानी थ्री ए बी जो यहाँ पर लिखा है बटे दस, इसकी गुणा करना सबसे पहले तो करना है ए बटे टू में, ए बटे टू में तो ऊपर ऊपर की गुणा होगी तो थ्री ए स्क्वायर बी हो गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक घात एक, यहाँ पर तो घात दो हो गई, बटे दस दूना बीस, तो ये आ गया थ्री ए स्क्वायर बी बटे दस दूना बीस प्लस, अब इसकी गुणा किससे करेंगे, थ्री ए बी बटे दस की बी बटे पाँच से, तो ऊपर जब गुणा करेंगे तो थ्री ए बी की घात कितना हो गया दो और दस पचे पचास, तो ये हो गया थ्री ए बी स्क्वायर बटे दस पचे पचास। अब अगर घातों को सीरियल से बात करें तो देखिए इसमें घात कितनी है, ए की घात आठ, अब दो वाला कौन सा पद है, ये वाला थ्री ए स्क्वायर बी बटे बीस। अब एक घात वाला कौन है, ये वाला थ्री ए बी स्क्वायर बटे पचास। अब एक भी घात किसमें नहीं है, इसमें बी क्यूब बटे एक सौ पच्चीस। अब अगर दूसरी रूप में देखा जाए तो देखिए यहाँ पर बी की घात कितनी है, एक, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन और यहाँ पर कुछ नहीं, कुछ नहीं, एक दो तीन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। वाई प्लस वन बटे फोर वाई का होल क्यूब, तो ये है ए और ये है बी। तो सबसे पहले हमने लिखा ए क्यूब, होल क्यूब समझ गया आप, प्लस बी क्यूब यानी वन बटे फोर वाई का cube, A cube plus B cube plus क्या होता है थ्री ए बी, फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब देखना अच्छे से, ये जो थ्री वाई का क्यूब है इसको लिखेंगे तीन बार, three y three y three y, तो कितना हो गया तीन तीन नौ त्रिक सत्ताईस वाई क्यूब, तो ये हो गया सत्ताईस वाई क्यूब प्लस एक बटे चार को भी तीन बार लिखना है, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार वाई, एक बटे चार वाई, एक बटे चार वाई। तो ऊपर के जब गुणा होगी तो एक एक कम एक, एक कम एक, और नीचे चार चक्कू सोलह चक्कू चौंसठ और वाई की घात कितना तीन, तो एक बटे चौंसठ वाई की घात तीन प्लस, अब देखिए यहाँ पर जब गुणा करेंगे तो ऊपर ऊपर की गुणा हुई तो तीन तीन नौ वाई हो गया और नीचे चार वाई, तो वाई से वाई एक गया कट, तो बचा कितना तीन तिया नौ बटे चार।
थ्री वाई प्लस एक बटे चार वाई। अगले स्टेप में हमने ऐसे ही उतार देंगे, सत्ताईस वाई क्यूब प्लस एक बटे चौंसठ वाई क्यूब प्लस, अब देखिए नौ बटे जो चार लिखा है, नौ बटे चार की किसमें गुणा करना है, सबसे पहले तो गुणा करना है तीन वाई में, तो कितना हो जाएगा नौ त्रिक सत्ताईस वाई बटे चार, ऊपर ऊपर की गुणा होगी नीचे नीचे की, तो हो गया नौ त्रिक सत्ताईस वाई बटे चार प्लस, अब नौ बटे चार की गुणा करना है एक बटे चार वाई में, एक बटे चार वाई में, तो ऊपर ऊपर की गुणा हुई तो कितना हो गया नौ और नीचे चार चक्कू सोलह वाई, नौ बटे सोलह वाई। ऐसे तो हमारा आंसर हो गया। लेकिन अगर बात घातों की करें, ठीक, तो देखिए अच्छे से, तो या तो फिर ऐसे छोड़ दें, ठीक, या सत्ताईस वाई क्यूब है फिर ये वाला लिखेंगे, देखना अच्छे से, सत्ताईस वाई क्यूब प्लस सत्ताईस वाई बटे चार। अब देखिए अब हम किसको लिखेंगे, इसमें घात कितनी है तीन, इसमें कितनी है एक, इसमें कितनी है एक भी नहीं है, नौ बटे सोलह वाई, फिर किसको लिखेंगे एक बटे चौंसठ वाई क्यूब। अब यहाँ पर समझिए ऊपर घातें घट रही हैं, देखिए यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक है, यहाँ एक भी नहीं, यहाँ पर जीरो, और यहाँ पर वाई में घातें क्या बढ़ रही हैं, वाई की घात यहाँ पर जीरो है, वाई की वाई की घात यहाँ पर एक है, यहाँ पर घात तीन है, ठीक। सर्वसमिका ए प्लस बी की घात तीन होल क्यूब बराबर A cube B cube three A B A plus B की सहायता से ज्ञात कीजिए। तो हमने लिखा इकतीस का क्यूब, तो ऐसा नहीं कि कैलकुलेटर से इकतीस गुणे इकतीस गुणे इकतीस लिख दो, ठीक, हमको सूत्र के यानी सर्वसमिका की सहायता से ज्ञात करना है। तो इकतीस को हम तोड़ कर लिख सकते हैं तीस प्लस एक, ठीक, तीस प्लस एक की घात तीन। तो अब ये है ए और ये है बी, तो सबसे पहले हम लिखेंगे ए क्यूब, फिर बी क्यूब, फिर थ्री ए बी, फिर ए प्लस बी। तो ये जो तीस का क्यूब हो जाएगा, यानी हमको लिखना होगा तीस को तीन बार, तीस गुणे तीस गुणे तीस, तो कितना हो जाएगा तीन तिया नौ त्रुक सत्ताईस और एक दो तीन जीरो, यानी सत्ताईस हज़ार हो गया, सत्ताईस हज़ार प्लस एक को तीन बार लिखेंगे तो एक ही आएगा, एक गुणे एक गुणे एक। अब इस ये कितना हो गया तीस, तीन और तीस की गुणा करना है नब्बे हो गया, तीस प्लस एक। अब देखिए सत्ताईस हज़ार प्लस एक प्लस, अब नब्बे के तीस से गुणा करो नौ त्रुक सत्ताईस, जीरो कितने दो जीरो हो गया, प्लस नब्बे की एक से गुणा करो नब्बे कम नब्बे। अब इन तीनों को जोड़ना है। अब अगर चाहें तो तरुप पर रख के दे जोड़ सकते हैं, सत्ताईस हज़ार और सत्ताईस सौ और नब्बे एक, या हम कह सकते हैं सत्ताईस हज़ार और दो हज़ार कितना हो गया उनतीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार यहाँ पर है, दो हज़ार यहाँ पर है। फिर बचा कितना, सात सौ इसमें बचा, नब्बे ये बचा ये, तो उनतीस हज़ार सात सौ नब्बे और ये कितना हो गया इक्यानवे। ये हमारा आंसर हो जाएगा, चाहे यहाँ पर जोड़ लेंगे इतना ही आएगा। घात तीन, तो इसको लिखेंगे सौ प्लस दो, यानी सौ और दो कितना हो गया एक सौ दो की घात तीन। तो सबसे पहले ए क्यूब, तो ए कितना है सौ, यानी A cube plus B cube plus three A B, three A B, फिर ए प्लस बी। अब देखिए जब सौ की घात तीन यानी सौ गुणे सौ गुणे सौ, सौ गुणे सौ गुणे सौ, तो कितना हो गया एक एक कम एक और जीरो कितने एक दो तीन चार पाँच छः जीरो, ठीक छः जीरो प्लस दो की घात तीन यानी दो गुणे दो गुणे दो कितना हो जाएगा आठ, प्लस इसकी गुणा करना तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः यानी छः सौ आ गया, प्लस सौ प्लस दो। अब देखना यहाँ पर लिखेंगे छः जीरो पाँच चार पाँच छः जीरो यहाँ पर लिखना है, तो यहाँ पर हो गया सात जीरो, छः जीरो प्लस आठ प्लस, अब इसकी गुणा जब करेंगे छः सौ की गुणा करेंगे जब सौ में तो छः एक कम छः, बाकी चार जीरो, ठीक, प्लस अब ये जो छः सौ की गुणा करेंगे दो से तो कितना हो जाएगा बारह सौ, ठीक, कितना हो जाएगा बारह सौ, छः सौ दूना बारह सौ। अब जब इसको सबको जोड़ेंगे तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस या लाख दस लाख, दस लाख तो ये है और ये कितना है साठ हज़ार और ये एक हज़ार दो सौ। तो देखिए दस लाख तो ये है और साठ हज़ार और एक हज़ार कितना हो गया इकसठ हज़ार। अब इसमें कितना बचा दो सौ, इस ये कितना बचा आठ, तो हो गया दस लाख इकसठ हज़ार दो सौ आठ, ये हमारा आंसर हो जाएगा। एक की घात तीन, तो ये इसको हम तोड़ेंगे दो सौ प्लस एक, तो ये हो गया दो सौ एक की घात तीन। तो सबसे पहले ए क्यूब, तो ए कितना है दो सौ, ए क्यूब हो गया प्लस बी क्यूब यानी एक की घात तीन प्लस थ्री ए बी, ठीक, प्लस ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब देखिए ये जो 200 का क्यूब लिखेंगे यानी 200 गुणे 200 गुणे 200, तो अंकों की गुणा हो जाएगी आठ और जीरो कितने हो जाएंगे छः जीरो हो जाएंगे, प्लस एक की घात तीन यानी एक, अब ये तीन दूनी छः सौ, दो सौ प्लस एक। अब जो गुणा होगी ये तो हो जाएगा पाँच जीरो छः जीरो प्लस एक प्लस छः सौ की जब इसमें दो सौ में गुणा हो जाएगी, छः सौ दूनी, ठीक, छः दून बारह और जीरो कितने हो गए, दो और दो चार जीरो हो गए, प्लस छः सौ की इसमें गुणा करेंगे छः सौ एक कम छः सौ। अब अगर जोड़ने की बात करें तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, ये है अस्सी लाख और ये कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख ये है, तो अस्सी लाख और एक लाख बीस हज़ार, तो अस्सी लाख और एक लाख कितना हो गया, इक्यासी लाख, और ये कितना है बीस हज़ार, तो इक्यासी लाख बीस हज़ार छः सौ, छः सौ ये और एक ये छः सौ एक, कितना टोटल रुपया हो गया, इक्यासी लाख बीस हज़ार छः सौ एक। प्लस वन बटे एक्स क्यूब का मान ज्ञात कीजिए यदि एक्स प्लस वन बटे एक्स का मान दस बटे तीन है। तो देखिए अच्छे से जिसका मान दिया है उसको सबसे पहले यहाँ पर लेते हैं जिससे हमारा सूत्र बन सके अच्छे से समझना। यक्स प्लस वन बटे यक्स बराबर है, इसका मान दिया हुआ है दस बटे तीन। अब देखिए यहाँ पर क्या है, जिसका हमको सूत्र पता है या जिसकी मदद से हमारा ये आ सकता है उसका सूत्र लिखते हैं, ठीक। तो यहाँ पर लिखेंगे दोनों तरफ घन करने पर, घन करने पर, घन का मतलब होता है इंग्लिश में क्यूब, क्यूब का मतलब होता है दोनों तरफ घात करना है तीन, ठीक। तो ये, ये जो लिखा है यक्स प्लस वन बटे यक्स इसकी घात तीन, और ये जो इधर लिखा है दस बटे तीन इसकी घात तीन। अब देखिए ये हमारा सूत्र बन गया ए प्लस बी का होल क्यूब, तो ये होता है A cube plus B cube. अब देखिए यहाँ पर जब बी क्यूब लिखेंगे, ठीक, या इसको ये वाली A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी बराबर, अब समझ गए A cube B cube three A B A plus B. और इधर देखिए दस बटे तीन का होल क्यूब जब लिखेंगे कितना हो जाएगा, दस बटे तीन, दस बटे तीन और दस बटे तीन, तो ऊपर हो गया एक हज़ार और नीचे हो गया सत्ताईस, तो ये हो गया एक हज़ार बटे सत्ताईस। अब देखना ये हो जाएगा यक्स क्यूब प्लस वन बटे यक्स वन बटे यक्स वन बटे यक्स, ठीक, वन बटे यक्स वन बटे यक्स कितनी बार, तीन बार, तो ऊपर ऊपर की गुणा होगी वन और नीचे यक्स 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 की गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा यक्स की घात तीन, तो वन बटे यक्स की घात तीन प्लस, अब देखिए यहाँ पर ये यक्स से यक्स गया कट ऊपर नीचे, अब ये कितना है तीन, और इसका मान हमको पता है यक्स प्लस वन बटे यक्स का मान यहाँ पर दिया हुआ है दस बटे तीन बराबर एक हज़ार बटे सत्ताईस। अगले स्टेप में समझिए, ये तीन से तीन गया कट, तो आ जाएगा यक्स क्यूब प्लस वन बटे यक्स क्यूब बराबर हो जाएगा एक हज़ार बटे सत्ताईस। ये जो दिया हुआ है और ये जो प्लस का इधर दस आया उधर जाएगा, किसका हो जाएगा, माइनस का दस हो जाएगा। अब इसके नीचे कितना लिखेंगे, एक, और हर बराबर करेंगे, ठीक, यानी किस संख्या से गुणा करेंगे, सत्ताईस से। तो ये आ जाएगा हमारा एक हज़ार माइनस सत्ताईस की दस से गुणा करेंगे तो हो जाएगा दो सौ सत्तर बटे कितना, सत्ताईस। तो ये आ गया हमारा एक हज़ार में से दो सौ घटाओ तो कितना बचा, नौ सौ, और फिर एक हज़ार में से दो सौ घटाओ यानी बचा आठ सौ, फिर सत्तर घटा दो यानी बचा कितना, सात सौ तीस बटे सत्ताईस। ये हमारा क्या हो गया आंसर। इधर क्या है हमारा, यक्स प्लस वन बटे यक्स क्यूब, यानी यक्स प्लस वन बटे यक्स क्यूब का मान कितना आ गया, सात सौ सत्तर बटे सत्ताईस। दो यक्स प्लस वन बटे दो एक्स बराबर पाँच बटे दो, तो आठ एक्स क्यूब प्लस आठ एक्स क्यूब वन बटे आठ एक्स क्यूब का मान ज्ञात कीजिए। तो हमको इसका मान पता है, यानी दो यक्स प्लस वन बटे दो यक्स का मान दिया है पाँच बटे दो। तो यहाँ पर लिखेंगे दोनों तरफ घन करने पर, दोनों तरफ घन करने पर, दोनों तरफ घन करने पर। अब देखिए ये हो जाएगा दो यक्स प्लस वन बटे दो यक्स दिया है और इधर दिया है पाँच बटे दो। अब दोनों तरफ क्या करना है, घन करना है, यानी घात क्या करनी है, तीन करनी है। तो ए प्लस बी का होल क्यूब, तो सूत्र हमारा ये पता है, A cube plus B cube plus three A B, bracket में ए प्लस बी, ठीक, बराबर इधर जब पाँच बटे दो की घात तीन करेंगे यानी पाँच बटे दो, पाँच बटे दो, पाँच बटे दो, तो ऊपर आ गया पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और नीचे आ गया आठ, तो आ गया एक सौ पच्चीस बटे आठ। अब देखिए अच्छे से, ये जब दो यक्स की घात तीन करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो यक्स, दो यक्स, दो यक्स, कितना हो गया आठ यक्स क्यूब, ठीक, ये हो गया आठ यक्स क्यूब। अब जब वन बटे दो यक्स यानी वन बटे दो एक्स, वन बटे दो एक्स, वन बटे, तो कितना आ गया वन बटे आठ यक्स क्यूब, वन बटे आठ यक्स क्यूब प्लस इसमें देखिए दो एक्स से दो एक्स ये गया कट, ऊपर आ गया तीन। अब यहाँ पर जो दो एक्स प्लस वन बटे दो एक्स दिया है इसका मान दिया है पाँच बटे दो बराबर एक सौ पच्चीस बटे आठ। अब अगले स्टेप में देखिए आठ एक्स क्यूब प्लस वन बटे आठ एक्स क्यूब बराबर एक सौ पच्चीस बटे आठ। और ये कितना आया, तीन पचे पंद्रह बटे दो, किसका, प्लस का, तो उधर जाएगा तो माइनस का पंद्रह बटे दो। अब क्या है, इसमें हर बराबर करेंगे तो यहाँ पर आठ लिखा है तो इसमें ऊपर नीचे किस संख्या से गुणा होगी, चार से, तो ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस माइनस पंद्रह चक्कू साठ बटे कितना, आठ, तो ये आंसर आ गया एक सौ पच्चीस में से साठ गया यानी आ गया पैंसठ बटे आठ। तो हमारा आंसर आ गया आठ एक्स क्यूब प्लस वन बटे आठ एक्स क्यूब का मान जो आया वो आ गया पैंसठ बटे आठ। ए प्लस बी बराबर तीन तथा ए बी बराबर दो, तो a cube plus b cube का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए अच्छे से, ए प्लस बी बराबर दिया है तीन, तो लिखेंगे दोनों तरफ घन करने पर, दोनों तरफ घन करने पर तो कितना हो जाएगा ए प्लस बी की घात तीन और इधर तीन की घात तीन, घन हो गया। अब देखिए ए प्लस बी की घात तीन का सूत्र होता है a cube plus b cube plus three a b a plus b बराबर सत्ताईस, यानी तीन की घात तीन यानी तीन गुणे तीन गुणे तीन कितना हो गया सत्ताईस। अब अच्छे से समझना, a cube plus b cube plus three, ये जो ए बी दिया है ए बी का मान है दिया है दो, और जो ए प्लस बी दिया है ए प्लस बी का मान दिया है तीन बराबर सत्ताईस। तो देखना अच्छे से, ए प्लस बी क्यूब का जो मान हो जाएगा ये हो जाएगा सत्ताईस और तीन दूनी छः तीन अट्ठारह, अट्ठारह आएगा किसका, प्लस का, उधर जाएगा तो माइनस का अट्ठारह। तो आंसर आ गया हमारा a cube plus b cube बराबर सत्ताईस में से अट्ठारह का कितना बचा नौ। तो हमारा आंसर हो गया a cube plus b cube बराबर नौ। एक्स प्लस दो वाई बराबर बीस तथा एक्स वाई बराबर चौदह बटे नौ, तो सत्ताईस एक्स क्यूब प्लस आठ वाई क्यूब का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर बीस। अब लिखेंगे दोनों तरफ क्या करेंगे, दोनों तरफ घन करने पर, दोनों तरफ घन करने पर, तो अब देखिए तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर बीस, तो इसका क्यूब करेंगे और इसका क्यूब करेंगे, ठीक। अब इधर ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर बीस का क्यूब, तो ये हो गया a cube plus b cube plus three a बी, फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी, ब्रैकेट में इधर बीस का क्यूब करेंगे तो आ जाएगा बीस गुणे बीस गुणे बीस, बीस गुणे बीस गुणे बीस, तो कितना हो गया दो दूना चार दूनी आठ और तीन जीरो। फिर देखते हैं इधर इसका जब करेंगे तो यह आ जाएगा सत्ताईस एक्स क्यूब और दो आई दो आई दो आई कितना हो गया आठ वाई क्यूब प्लस, यहाँ पर समझना अच्छे से ये कितना हो जाएगा तीन तिया नौ दून अट्ठारह यक्स वाई, तीन यक्स प्लस दो वाई बराबर आठ हज़ार। अब देखना अच्छे से सत्ताईस एक्स क्यूब प्लस आठ वाई क्यूब प्लस अट्ठारह गुणे यक्स वाई का मान कितना दिया है यहाँ पर चौदह बट्टे नौ और तीन यक्स प्लस दो वाई का मान दिया है बीस बराबर आठ हज़ार। अब देखना अच्छे से सत्ताईस यक्स क्यूब प्लस आठ वाई क्यूब बराबर दिया है आठ हज़ार और ये वाला जो हल होके जाएगा देखिए नौ से एक कट जाएगा, नौ दून अट्ठारह। अब जब गुणा करेंगे तो दो और चौदह की गुणा करेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस की जब दो से गुणा करेंगे छप्पन, यानी पाँच सौ साठ आ जाएगा, लेकिन किसका आएगा प्लस का, उधर जाएगा माइनस का पाँच सौ साठ। अब जब इसको घटा देंगे तो ये आ जाएगा आठ हज़ार में से पाँच सौ साठ गया, देखिए आठ हज़ार में से पाँच सौ घटाएंगे तो सात हज़ार पाँच सौ बचेगा, साठ फिर घटाएंगे तो सात हज़ार चार सौ चालीस बचा, यानी सत्ताईस एक्स क्यूब प्लस आठ वाई क्यूब का मान आ गया सात हज़ार चार सौ चालीस। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये की एक सौ पच्चीस प्लस एक्स क्यूब बराबर पाँच प्लस एक्स की घात तीन माइनस पंद्रह एक्स पाँच प्लस एक्स। अब इसका मतलब यहाँ पर यह है कि या तो फिर एल एच एस को हल करो और आर एच एस ले आओ, या फिर आर एच एस को हल करके एल एच एस ले आओ। तो हम एल एच एस को हल करके आर एच एस लाने में थोड़ा कठिनाई व्यतीत होगी, तो हम आर एच एस को लिखते हैं फिर एल एच एस को लाते हैं। तो आर एच एस है हमारा पाँच प्लस यक्स की घात तीन माइनस पंद्रह यक्स और पाँच प्लस यक्स। अब देखिए इसका जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो ए प्लस बी का होल क्यूब, तो ये होता है A cube plus B cube plus three A B, three A B, ठीक है, अच्छे से समझना, A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। इधर देखते हैं माइनस का लिखा है पंद्रह यक्स और यक्स पाँच प्लस यक्स, ठीक। अब देखिए ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस, पाँच की घात तीन यानी पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच एक सौ पच्चीस प्लस यक्स क्यूब प्लस तीन पचे पंद्रह यक्स पाँच प्लस यक्स माइनस पंद्रह यक्स पाँच प्लस यक्स। अब देखना अच्छे से, एक सौ पच्चीस प्लस यक्स क्यूब प्लस पंद्रह एक्स की इसमें गुणा करो तो पंद्रह पचे पचहत्तर यक्स, फिर पंद्रह एक्स की यक्स से गुणा करो तो ये हो गया पंद्रह एक्स स्क्वायर, फिर माइनस का पाँच एक्स से गुणा करो माइनस का पंद्रह पचे पचहत्तर यक्स और माइनस का पंद्रह का इसमें गुणा करो तो हो जाएगा माइनस का पंद्रह यक्स। अब देखिए पचहत्तर एक्स प्लस का है और ये माइनस का कट गया, और पंद्रह एक्स स्क्वायर में से ये पंद्रह एक्स और एक्स की गुणा हो जाएगी पंद्रह एक्स स्क्वायर, ये कट गया। तो बचा कितना, बचा हमारा सिर्फ और सिर्फ एक सौ पच्चीस प्लस एक्स क्यूब, जो क्या है एल एच एस है, एल एच एस आ गया। ठीक, ये क्या है एल एच एस है, इसका मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस। ठीक, हम आर एच एस को लेकर चले, एल एच एस आ गया, यानी एल एच एस और आर एच एस क्या है बराबर है। ए क्यूब प्लस सत्ताईस बी क्यूब बराबर two A plus three B का होल क्यूब माइनस अट्ठारह A B two A plus three B. तो अब हम आर एच एस लेकर चलेंगे, आर एच एस, तो आर एच एस कितना है टू ए प्लस तीन बी का होल क्यूब माइनस अट्ठारह A B two A plus तीन बी। ठीक, आर एच एस लेकर चले और एल एच एस ले आए, इसका मतलब क्या है बराबर है। तो अब देखिए ये है ए और ये है B, A cube plus B cube, तो हो जाएगा A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। ये तो हो गया सूत्र को खोला। फिर जो यहाँ पर लिखा है माइनस अट्ठारह A B two A plus three B. अब देखिए अच्छे से इसको जब हम हल करेंगे तो आ जाएगा आठ ए क्यूब और ये तीन तीन तो सत्ताईस बी क्यूब प्लस तीन दुना छः तिया अट्ठारह A B two A plus three B minus अट्ठारह ए बी की इसमें गुणा करो तो माइनस अट्ठारह दुना छत्तीस ए स्क्वायर बी और माइनस प्लस माइनस अट्ठारह तीन चौवन ए बी स्क्वायर। फिर देखते हैं आठ ए क्यूब प्लस सत्ताईस बी क्यूब प्लस अट्ठारह दूना छत्तीस ए स्क्वायर बी प्लस अट्ठारह तिया चौवन ए बी स्क्वायर माइनस छत्तीस ए स्क्वायर बी माइनस चौवन ए बी स्क्वायर। अब देखिए छत्तीस ए स्क्वायर बी और छत्तीस ए स्क्वायर बी ये गया हमारा कट, चौवन ए बी स्क्वायर माइनस चौवन ए बी स्क्वायर ये भी गया हमारा कट। तो आंसर आ गया हमारा आठ ए क्यूब प्लस सत्ताईस बी क्यूब, ये आ गया हमारा एल एच एस वाला। इसका मतलब क्या है, एल एच एस और आर एच एस क्या है हमारा बराबर है। यही हमारा हमको प्रूव करना था। Exercise 4a the end. अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लगा तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नए वीडियो पर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।